Just a few hours ago university पे एक न्यू notification आया है Baba Farid university of health and science पे काउंसलिंग के रिलेटेड। उसमें चेंजेस ये हैं कि जो fee structure है उसको फिर से चेंज किया गया है। थोड़ा सा चेंज है, सिर्फ जो Adesh institute of medical science है bathinda में, adesh bathinda में जो है fee structure फिर से चेंज हुआ है। जो पहले fee structure था उसको चेंज करके थोड़ा अलग कर दिया गया है। और ये notification इसलिए निकाला गया ताकि बच्चे अपनी जो है चॉइस फिलिंग में प्रेफरेंस ऑर्डर को चेंज कर सकें अगर उनकी इंटेंशन है ऐसी तो। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जिन बच्चों को इसकी ज़रूरत है, जिनको नहीं पता लगा अभी तक notification का, वो प्लीज़ उन बच्चों तक ज़रूर शेयर कर दें ये वीडियो, सो that उन्हें पता लग जाए, क्योंकि कल ही लास्ट डेट है, thirtieth, thirtieth is the last date for choice filling. So अपनी अपनी चॉइस फिलिंग अच्छे से फिल कर लें। अगर आपको आपने adesh bathinda को पहले प्रेफरेंस रखा हुआ था तो आप उसे चेंज कर सकते हैं। एंड, uh, अभी मैं fee structure बता देता हूँ पहले क्या था और अभी क्या चेंज हुआ है, मैं अभी दिखा देता हूँ। So when you click on the link and download the notification, this is the notification that you see on your screen. This is the notice, and according to honourable high court, punjab and Haryana high court, जो प्रीवियस fee structure था वो ऊपर लिखा हुआ है और जो न्यू fee structure है वो नीचे लिखा हुआ है। तो उसमें चेंजेस हुए हैं, मैं अभी आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। So this is the previous year fee structure of adesh bathinda। So first year government quota में थोड़ा कम था खर्चा और मैनेजमेंट कोटा में जो है, uh, अगर कोई मैनेजमेंट कोटा की सीट लेता था तो उसका खर्चा थोड़ा ज़्यादा होता था। तो स्पेसिफिकली आप देख सकते हो first year, second year, third year, fourth year, fifth year की फ़ीस में काफ़ी डिफरेंस है गवर्नमेंट कोटा और मैनेजमेंट कोटा की। वेयर एज नीचे जो आप देखोगे वहाँ पे अभी जो चेंजेस हुए हैं वो उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट कोटा और मैनेजमेंट कोटा की वो सेम फ़ीस चार्ज करेंगे और फ़ीस गवर्नमेंट कोटा की भी उतनी होगी जितनी मैनेजमेंट कोटा की होगी, जितनी पहले थी। पहले भी ten lakh forty two thousand जो है मैनेजमेंट कोटा की फ़ीस थी फर्स्ट ईयर की, स्टिल अभी जो है गवर्नमेंट कोटा में भी आपको ten lakh forty two thousand pay करना पड़ेगा फर्स्ट ईयर में। सो fee structure में बहुत ही, I can say बुरा चेंज है ये, बच्चों के लिए तो डेट्रीमेंटल है ही और फाइनेंशियली जो है इक्वलेंट नहीं है। तो चलो जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए बेटर है। एंड, uh, जिन बच्चों को अपने प्रेफरेंस ऑर्डर में कुछ चेंजेस करने वो कर सकते हैं। कल लास्ट डेट है प्रेफरेंस ऑर्डर में चेंज करने के लिए, इसीलिए यूनिवर्सिटी ने अभी जो है notification निकाल दिया है इसके रिगार्डिंग, ताकि बच्चों को आइडिया लग जाए कि वहाँ पे जो है खर्चा adesh bathinda में जाके खर्चा ज़्यादा होने वाला है उनका, तो वो उसको प्रेफरेंस ऑर्डर में नीचे कर सकते हैं, या फिर जिन्होंने पहले से ही adesh bathinda को सोचा हुआ है तो वो उसको भी प्रेफर कर सकते हैं। तो adesh bathinda में तो fee structure जो है चेंज हो चुका है, बाकी कॉलेजेस का सेम, सेम है। प्रीवियस वीडियो आप देख सकते हो, उसमें मैंने fee structure को एक्सप्लेन किया हुआ है। जस्ट जो adesh bathinda है, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है bathinda में, उसमें जो है वो चेंज हो चुका है। गवर्नमेंट कोटा में भी जो है ten lakh forty two thousand first year की फ़ीस है। ऑल्सो मैं अभी थोड़े दिनों में आई ट्राई कि मैं total five and half years of MBBS में आपका कितना खर्चा हो जाता है उस पर एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ये बत, ज़रूर बताना कि आपको वीडियो नेक्स्ट टॉपिक पे किस पे चाहिए। ऑल्सो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स या फिर जिन्होंने भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया उन तक, सो that वो अ, उन्हें पता लग जाए कि मतलब कुछ चेंजेस हुए हैं fee structure में, सो that वो प्रेफरेंस ऑर्डर में चेंज कर सकें। बाय।